अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं Haider TV. दोस्तों, हम में से ज़्यादातर लोग डेली बेसिस पर कोई ना कोई जॉब करते हैं। वैसे तो हर प्रोफेशन में माहिर से माहिर तरीन workers देखने को मिल जाते हैं, लेकिन कुछ लोग अपने काम को एक अलग ही लेवल पर ले जाते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के ऐसे एक्सपर्ट workers दिखाऊंगा जिनका काम देखने के बाद आप सब भी हैरान हो जाएंगे। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, दुनिया में सैकड़ों ऐसी कंपनीज हैं जो मोबाइलों को मैन्युफैक्चर करती हैं। वैसे तो मोबाइल बनाने का ज़्यादातर काम मशीन्स ही करती हैं, लेकिन जब एक मोबाइल की स्क्रीन रेडी हो जाती है तो एक वर्कर इसे मैनुअली चेक करता है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक चाइनीज वर्कर मोबाइल के पैनल्स को टेस्ट कर रही हैं। ये एक एक स्क्रीन को एक डिवाइस के साथ कनेक्ट करती हैं और फिर इसके टच और कीज वगैरह को चेक किया जाता है। देखने में तो ये प्रोसेस बिल्कुल सिंपल सा लगता है, लेकिन हर रोज हजारों मोबाइलों को चेक करना सर दर्द से कम नहीं होता। लेकिन ये वर्कर इतने एक्सपर्ट हैं कि पलक झपकते ही किसी भी मोबाइल के पैनल को चेक कर लेते हैं। ये सच में कमाल है। दोस्तों, जब भी किसी शख्स की गाड़ी या मोटरसाइकिल पंचर हो जाता है तो वो इसे रिपेयर करवाने के लिए पंचर शॉप पर लेकर जाता है। वैसे तो आप सबने बहुत से मोटरसाइकिल्स और कार्स का व्हील चेंज होते हुए देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी दुनिया का सबसे बड़ा व्हील रिपेयर होते हुए देखा है? पहले ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें workers दुनिया के सबसे ह्यूज डम्प ट्रक का ह्यूज व्हील चेंज कर रहे हैं। ये टायर इतना बड़ा है कि workers इसके मिड में भी नहीं पहुंच पा रहे। वेल, आपको बताता चलूं कि इतने बड़े व्हील्स को चेंज करने के लिए एक खास व्हीकल का इस्तेमाल किया जाता है। असल में ये टायर इतना बड़ा होता है कि 10 लोग मिलकर भी इसे लिफ्ट नहीं कर सकते और सिर्फ ये मशीन ही इसे डंप ट्रक के ऊपर फिक्स कर सकती है। बहरहाल जो भी हो, ये प्रोसेस वाकई में देखने लायक है। दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि हम किसी रेस्टोरेंट में खाना लेने के लिए जाते हैं तो वहां लोगों का इतना रश होता है कि जिसे देखकर ऐसा लगता है कि अभी खाना खत्म हो जाएगा। पर असल में ऐसे बिजी रेस्टोरेंट्स में सारा कमाल इनके शेफ्स का होता है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक बिजी रेस्टोरेंट्स के शेफ किचन में कुकिंग कर रहे हैं। इनका काम इतना हार्ड है कि एक एक शेफ एक वक्त में कई चूल्हों पर एक साथ कुकिंग कर रहा है। वेल, ये शेफ्स बेचारे अपनी जान की बाजी लगा देते हैं और सबको खाना प्रोवाइड करते हैं, लेकिन फिर भी बाहर खड़े कस्टमर्स इतनी जल्दी में होते हैं कि इन्हें ऐसा लगता है जैसे कुक अंदर सो रहा है। सो नेक्स्ट टाइम आप जब भी किसी रेस्टोरेंट पर रश देखें तो आप जरूर समझ जाएं कि अंदर शेफ्स का नाइटमेयर चल रहा होगा। दोस्तों, आप सबने अक्सर नोट किया होगा कि हम मार्केट से जो भी फ्रूट खरीद कर लाते हैं इनमें हर एक फ्रूट पर एक खास किस्म का स्टिकर लगा होता है। ये स्टिकर फ्रूट के एक या दो पीसेस पर नहीं बल्कि हर एक पीस पर इंडिविजुअली लगाया जाता है। बेसिकली ये स्टिकर इस फ्रूट का ओरिजिन बताता है कि वो किस मुल्क से आया है और साथ ही साथ इस स्टिकर से फ्रूट की प्रोडक्शन टाइप का भी पता चलता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इतने ज्यादा फ्रूट्स के ऊपर ये स्टिकर्स लगाए कैसे जाते हैं? वेल, ये स्टिकर्स लगाना इस तरह के अमेजिंग workers का कमाल होता है।
एज you can see ये माल्टो के कैरेट्स पर स्टिकरिंग का काम कर रहे हैं। इस वर्कर ने अपने हाथ में एक डिवाइस पकड़ी हुई है जिसमें हजारों के हिसाब से स्टिकर्स मौजूद हैं। ये इसी तरतीब से ऑरेंजेस के ऊपर इस तरह फेरते हैं कि हर एक ऑरेंज पर स्टिकर पेस्ट हो जाता है। एनीवे जो भी हो, फ्रूट्स के ऊपर स्टिकरिंग का ये प्रोसेस वाकई में बहुत सेटिस्फाइंग है। दोस्तों, चाहे घर हो, ऑफिस हो या फिर कोई बिल्डिंग हो, मेटल की ग्रिल्स हर जगह पर ही यूज की जाती हैं। ये ना सिर्फ देखने में खूबसूरत और अट्रैक्टिव लगती हैं बल्कि सेफ्टी के लिहाज से भी परफेक्ट होती हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि मेटल की ग्रिल्स को बनाया कैसे जाता है? वेल, इस वीडियो में कुछ workers मेटल ग्रिल्स बनाने का काम कर रहे हैं। आपको जानकर हैरानगी होगी कि इन्हें मिट्टी के सांचों में बनाया जाता है। इसके लिए सबसे पहले मिट्टी में डिफरेंट शेप के डिजाइन बनाए जाते हैं और फिर इन डिजाइन वाले सांचों में पिघला हुआ मेटल डाला जाता है। जब ये लोहा खुश्क और ठंडा हो जाता है तो इसे मिट्टी से बाहर निकाल लेते हैं और इस तरह मेटल ग्रिल तैयार हो जाती है। वेल, मिट्टी में ग्रिल्स बनाने का ये तरीका रियली जीनियस है। दोस्तों, अगर आप किसी लड़की से पूछें कि दुनिया का सबसे मुश्किल काम कौन सा है तो इसका जवाब होगा घर के गंदे बर्तनों को धोना। ऑफ कोर्स बर्तन धोने में तो हर औरत को ही मौत पड़ती है, लेकिन क्या हो अगर किसी को रेस्टोरेंट के सारे बर्तन धोने के लिए दे दिए जाएं। वेल, ये जो सुपर वर्कर आप दिख रहे हैं ये एक रेस्टोरेंट में डिश वॉश कर रहे हैं। इनके बर्तन धोने की स्पीड इतनी fast है कि इस वॉशिंग प्रोसेस को देख पाना भी मुश्किल है। और मजे की बात यह है कि इनमें से एक एक प्लेट बिल्कुल परफेक्टली वॉश भी हो रही है। एनीवेज वर्कर को तो हर रेस्टोरेंट वाले ही हायर करना चाहेंगे। दोस्तों, अगर जिप्स की बात की जाए तो ये कपड़ों से लेके हैंड बैग्स, कवर्स, लगेजेस और हर चीज में ही इस्तेमाल होती हैं। पर क्या आपने कभी जिप्स को बनते हुए देखा है? असल में जिप बनाने का ऑलमोस्ट सारा काम सिलाई मशीन के जरिए किया जाता है, लेकिन जब ये जिप बनकर तैयार हो जाती है तो workers हर एक जिप में एक एक करके लॉक को मैनुअली फिट करते हैं। इस वीडियो में एक वर्कर जिप के अंदर लॉक को डाल रहा है। ये काम बिल्कुल देसी तरीके से किया जाता है। एक कैंची नुमा टूल के अंदर जिप के लॉक को रखा जाता है और ये वर्कर एक एक करके जिप में वो लॉक डाल देता है। दोस्तों, आप सबने अक्सर कोठियों और विलास में छत की सीलिंग पर डिफरेंट डिजाइन बने हुए देखे होंगे। आमतौर पर तो लोगों को लगता है कि इन्हें मशीन की मदद से बनाया जाता है, लेकिन आपको जानकर हैरानगी होगी कि ये workers के हाथों का कमाल होता है। इस वीडियो में एक वर्कर स्मोक की मदद से छत की सीलिंग में डिजाइन बना रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये सिंपल से स्मोक से इतने जबरदस्त तरीके से डिजाइन बनाता है कि इसे देखकर कोई भी बंदा हैरान हो जाएगा और कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता कि इस अमेजिंग डिजाइन को सिर्फ स्मोक की मदद से बनाया गया है। वेल, इस टैलेंटेड वर्कर के लिए एक लाइक तो बनता ही है।
दोस्तों, आप सबने कभी ना कभी रैकेट शटल ज़रूर खेली होगी। ये बात तो हम सब जानते हैं कि रैकेट की शटल को फेदर से बनाया जाता है, इसलिए वो बहुत ही सॉफ्ट और नाजुक होती है। इन शटल्स को हमेशा प्लास्टिक की बनी हुई ट्यूब्स में पैक करके सेल किया जाता है ताकि ये ख़राब ना हो। लेकिन क्या आपको पता है कि इन शटल्स को ट्यूब में पैक किस तरह किया जाता है? वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें शटल्स को तैयार करने के बाद इन्हें प्लास्टिक ट्यूब्स में पैक किया जा रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये वर्कर शटल्स किस तरह ट्यूब में परफेक्टली फिट कर रहा है और ये प्रोसेस इतना अमेजिंग होता है कि इसे देखकर ही मजा आ जाता है। ये रियली बहुत अमेजिंग है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि आजकल सर्दियों का मौसम है और गैस की शॉर्टेज की वजह से ज्यादातर लोग रोटियां तंदूर से ही लाते हैं। वैसे तो आप सबने तंदूर में रोटियां लगते हुए देखी होंगी, लेकिन ये जो workers आप देख रहे हैं ये रोटियां लगाने के लिए पूरे के पूरे तंदूर के अंदर चले जाते हैं। देखने में तो ये मेथड काफी डेंजरस लगता है, लेकिन असल में अर्मेनिया के लोग ट्रेडिशनली ऐसी ही रोटियां बनाते हैं। असल में ये तंदूर साइज में इतना बड़ा होता है कि रोटी लगाने के लिए वर्कर को ऑलमोस्ट इस तंदूर के अंदर जाना पड़ता है। देखने में तो ये प्रोसेस काफी डेंजरस लगता है, लेकिन ये वर्कर इतने एक्सपर्ट हैं कि इजीली इस काम को कर लेते हैं। इन workers के रोटियां लगाने का प्रोसेस इतना अमेजिंग होता है कि इसे देखकर ही मजा आ जाता है। लेकिन बहरहाल इस तंदूर में बनने वाली रोटी इतनी अमेजिंग होती है कि इसे देखकर किसी के भी मुंह में पानी आ जाएगा। दोस्तों, दुनिया में ज्यादातर फैक्ट्रीज ऐसी हैं जिनमें जूते हाथों से सिलाई किए जाते हैं। शूज फैक्ट्रीज में काम करने वाले workers इन्हें बहुत ही मेहनत से तैयार करते हैं ताकि जूते पायदार बने। लेकिन क्या आपको पता है कि इन जूतों को सिलाई किस तरह किया जाता है? वेल, ये वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक चाइनीज वर्कर कारपेट पर पहने जाने वाले सॉफ्ट शूज की सिलाई कर रही हैं। फर्स्ट ग्लांस में तो इन्हें देखकर ऐसा लगता है जैसे इनके हाथ नहीं बल्कि दो मशीन्स हैं, क्योंकि जिस स्पीड से ये हाथों को चला रही हैं ऐसी तो कोई मशीन ही चल सकती है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इनकी सिलाई fast होने के साथ साथ इतनी परफेक्ट है कि इसे देखकर कोई भी बंदा हैरान हो जाएगा। ये सच में कमाल है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी Haider TV पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।